Shri Krishna Leela के चिंतन में श्री कृष्ण की उखल बंधन लीला। आभीर सुंदरियों ने श्री कृष्ण चंद्र को जननी के अनुशासन से मुक्त करने का कम प्रयास नहीं किया, किंतु सब व्यर्थ। यशोदा रानी ने सबकी अनसुनी कर दी। उन्हें तो प्रतीत हो रहा है कि सभी दृष्टियों से नीलमणि को बड़ी आध घड़ी के लिए बांधे रखना आवश्यक है, श्रेष्ठकर है। अतः सबकी अवहेलना करके वे श्री कृष्ण चंद्र को बांधने लगती हैं। किन श्री कृष्ण चंद्र को? जिन श्री कृष्ण चंद्र में ना बाहर है ना भीतर है, सर्वत्र व्याप्त रहने के कारण जिनमें देशगत परिच्छिन्नता नहीं है, जिनका ना तो आदि है ना अंत है, त्रिकाल सत्य तत्व होने के कारण जिनमें कालकृत परिच्छिन्नता भी नहीं है, जो अनंत कोटि ब्रह्मांडों के सृजन से पूर्व भी विराजित थे, अनंत ब्रह्मांडों का विलय हो जाने के पश्चात भी विराजित रहेंगे, जो अनंत ब्रह्मांडों के अंतराल में अवस्थित हैं, साथ ही उनके बाहर भी विराजित हैं, जो स्वयं ही प्राकृत अप्राकृत समस्त विश्व ब्रह्मांड बने हुए हैं। उन अचिंत्य स्वरूप अधोक्षज इंद्रिय गोचर नर आकृति पर ब्रह्म श्री कृष्ण चंद्र को अपना उदर जात पुत्र मान करके जैसे कोई काष्ठ पुतलिका को बांधने चले, इस प्रकार ब्रज महिषी उखल से बांधने जा रही है। बंधन का अर्थ क्या है? किसी सीमित और छोर वाली वस्तु को उसकी अपेक्षा एक अधिक विस्तार वाली वस्तु से वेष्टित कर देना, लपेट देना। पर जननी श्री कृष्ण चंद्र की सीमा उनका और छोर कहाँ पाएगी? उनको लपेटने के योग्य उनसे बड़ी वस्तु उन्हें कहाँ मिलेगी? श्री कृष्ण चंद्र को वो कैसे बांध सकेंगी? किंतु ये तत्व ज्ञान वात्सल्य रस घन मूर्ति यशोदा रानी के हृदय को स्पर्श ही नहीं करता। वे तो प्रत्यक्ष प्रतिदिन उस असीम को अपनी भुजाओं में बांध लेती है। इस समय भी उसका एक हाथ उसकी एक मुट्ठी में बंधा है, फिर भला उनको उदर बंधन के योग्य वस्तु क्यों नहीं मिलेगी? वे तो आज श्री कृष्ण चंद्र को अवश्य बांधेंगी। इसलिए अब अधिक विलंब ना करके अपने सिर की स्खलित वेनी से वेनी बंधन की कोमल रेशमी डोरी निकाल लेती है तथा उसे श्री कृष्ण चंद्र के कटी देश में लपेटना आरंभ करती है। आप तो श्री कृष्ण चंद्र उस सर से क्रंदन करते हुए बार बार पुकारने लगते हैं, अरे रोहिणी मैया दौड़, देख मैया मुझे बांध रही है, तो मुझे छुड़ा ले। किंतु आज रोहिणी मैया भी यहाँ नहीं जो आकर उन्हें छुड़ा सके।
वे तो उपनंद के घर गई हुई है, इसलिए श्री कृष्णचंद्र का बंधन से छूटने के लिए यह उपाय भी असफल हो जाता है। जिनके नाम को केवल एक बार ग्रहण कर लेने मात्र से छींकने, गिरने, फिसलने के समय विवश होकर एक नाम एक बार उच्चारण कर लेने मात्र से मनुष्य का अनादि कर्म बंधन उसी क्षण छिन्न भिन्न हो जाता है। ऐसे कर्म बंधन जिसे मुख्य पुरुष योग साधन आदि बड़े बड़े उपायों के द्वारा बड़ी कठिनाई से काट पाते हैं, वे तत्क्षण नष्ट हो जाता है, जिनके नाम की इतनी महिमा है। वे श्री कृष्णचंद्र आज जननी के भावी बंधन से मुक्त होने के लिए रो रो कर पुकार रहे हैं, फिर भी उनकी रक्षा नहीं हो पा रही है। बाल्य लीला विहारी ब्रजेंद्र नंदन बलिहारी हैं तुम्हारी इस विश्व मोहिनी लीला की। वहां उपस्थित गोप सुंदरियों को तो अवश्य ही श्री कृष्णचंद्र का ये क्रंदन असह्य हो गया है। वे अत्यंत रुक्ष होकर ब्रजेश्वरी को बार बार समझाती हैं, कहाँ भ्यो जो घर के लरी का चोरी माखन खायो, आहो जसोदा कत त्रासती हो यह कोखी की जायो। बालक आजो अजान न जाने केती की दाहो लौटायो, तेरे कहाँ गयो गोरस को गोकुल अंत न पायो। पर नंद रानी तो मानती नहीं। श्री कृष्णचंद्र भी बंधन के भय से अपने सारे अंगों को हिलाकर जननी की मुट्ठी से छूटना चाहते हैं। कभी भूमि पर पसर जाते हैं तो कभी जननी के पृष्ठ देश की ओर छिपने लगते हैं, किंतु जननी ना तो हाथ छोड़ती है ना बंधन का आग्रह। एक हाथ से श्री कृष्णचंद्र को दबाए रख करके दूसरे हाथ से उस पट डोरी को कटी में लपेटने की चेष्टा में लगी है। प्राय लपेट लेती है, अब गांठ देने चलती है, पर गांठ नहीं लगा पाती, क्योंकि वह पट डोरी दो उंगल छोटी पड़ गई। क्षण भर के लिए मैया रुकी। अपराधी पुत्र को बांधकर शासन तो उन्हें करना ही है, अतः वेनी से तुरंत उन्होंने दूसरी डोरी निकाल ली और उसे पहली में जोड़ दिया। दूसरी डोरी जोड़ करके उसे श्री कृष्णचंद्र के उदर पर यथास्थान स्थापित करके जब मैया गांठ देने चली तो पुनः दो उंगल का अंतर पड़ गया। मैया ने सोचा, चंचल नीलमणि भागने की चेष्टा में अपने अंगों को अत्यधिक कंपित कर रहे, इसलिए डोरी इधर उधर उलझकर पुनः दो उंगल छोटी हो गई है, इसे किंचित और बड़ी बना लूं। ये सोच करके मैया ने अपनी कबरी में बंधी तीसरी पट डोरी को भी निकाल लिया, उसे भी जोड़ लिया तथा यह करके उसे लपेटती हुई पुनः श्री कृष्णचंद्र के पृष्ठ देश की ओर गांठ देने के लिए अपना हाथ ले गई।
किंतु इस बार भी पहले की भांति ही गांठ लगाने में कठिनाई का अनुभव हुआ। मैया ने जब उस ओर नेत्र फिराकर देखा तो देखा ठीक दो उंगल का व्यवधान इस बार भी हो रहा है। अब तो मैया को अत्यधिक आश्चर्य होने लगा, क्योंकि पहली डोरी ही बंधन के लिए पर्याप्त थी तथा उसमें दूसरी तीसरी भी सन्नद्ध कर दी गई, फिर भी दो उंगल की न्यूनता नहीं पूर्ण हुई। जननी ये निर्णय नहीं कर सकी कि वास्तव में डोरी कहां पर किस कारण से उलझ करके ठीक दो उंगल इस बार भी छोटी रह गई। कुछ भी कारण हो, यशोदा मैया के पास न तो अवकाश है कि वे इस पर विचार कर सकें, न उनके लिए ये संभव है कि अपने नीलमणि को बांधने का आग्रह ही वे छोड़ दें। किंतु कबरी में अब अन्य पट डोरी तो है नहीं तथा श्री कृष्णचंद्र को छोड़ करके दूसरे स्थान से कोमल डोरी ले आना संभव ही नहीं। अब क्या हो? ब्रजेश्वरी और कोई उपाय न देख करके समीप में खड़ी गोप सुंदरियों से ही कहती है, बहनों वहां देखो, मेरी उस मणि पेटिका में ऐसी कई पट डोरियां पड़ी हैं, उन्हें ला दो, आज मैं इसे बांधूंगी ही। ब्रजरानी का आदेश प्राप्त होने से गोप सुंदरियों को अवसर मिल गया। उन सबने एक बार पुनः श्री कृष्णचंद्र के अनिंद्य सुंदर रूप की ओर मैया का ध्यान आकर्षित करके उनका रोष शांत कर देने की चेष्टा की। चिते धो कमल नैन की ओर, कोटि चंद बारो मुख छवि पर, ए हे साहो के चोर, उज्जल अरुण असित दिसती है, दोही नैनन की कोर, मानो सुधापान के कारण बैठे निकट चकोर। कतई रिश्ती यशोदा इंसो, कौन ज्ञान है तोर, सूर श्याम बालक मनमोहन नहीं तरुण किशोर। किंतु ब्रजरानी और भी अधिक रोष भरी वाणी में कह उठती है, देखो तुम सबकी शिक्षा की आवश्यकता मुझे नहीं है। मैं चाहती हूं पट डोरियों को ला दो, नहीं ला सको तो चुपचाप शांत बैठी रहो। तुम्हें यह सहन नहीं हो रहा होगा तो नेत्र बंद कर लो, यहां से दूर चली जाओ, मैं तो इसे बांध कर रहूंगी। आज प्रथम बार ब्रजपुर सुंदरियों ने ब्रजेंद्र गहनी को इतनी उत्तेजित एवं ऐसा कठोर व्यवहार करते हुए पाया। उन्होंने देखा यशोदा रानी अत्यधिक कुपित है, यदि हम सब डोरियां लाकर उन्हें नहीं देंगी तो पता नहीं रोष के आवेश में अपने नीलमणि के प्रति वे कैसा व्यवहार कर बैठे।
ये सोच करके कुछ गोपियां डोरी लाने के लिए दौड़ गई। इधर एक गोपी को मैया की बात से अत्यधिक क्रोध आया, पर उसने अपना क्रोध प्रकट नहीं होने दिया। वे चटपट उठी। यशोदा रानी का सुकिंचन मंथन रज्जु, जिससे वे अपने कोटि प्राण प्रिय नीलमणि के लिए प्रतिदिन दधि मंथन करती थी, ला करके मैया के हाथ पर रख दिया और व्यंग में भर कर बोली, नंद गेहनी, ये पर्याप्त लंबी है, उन पट डोरियों में इसे जोड़ लो। ब्रजरानी उस गोपी के व्यंग को जान गई। मन ही मन हंसी भी कि देखो ये बावली मेरे कपट रोष को सत्य मान रही है, पर ऊपर से संतोष प्रकट करती हुई, ठीक है बहन, तुमने बहुत सुंदर वस्तु ला दी, ये कहकर के उनका अनुमोदन किया। वास्तव में वह मंथन रज्जु अत्यंत सुकोमल सुकिंचन था भी। पट डोरी की तुलना में किंचित स्थूल अवश्य था, पर उसने श्री कृष्ण चंद्र के अतिशय कोमल अंगों में शत लगाने की सर्वथा संभावना नहीं थी। इसलिए मैया ने भी अविलंब उसे पूर्व सन्नद्ध पट डोरी में जोड़ लिया। जोड़कर पूरी सावधानी से श्री कृष्ण चंद्र का उदर बंधन करने लगी। किंतु आश्चर्य, महान आश्चर्य, इतने विस्तृत मंथन रज्जु के जुड़ने पर भी पूर्ववत वही दो अंगल की न्यूनता रहेगी। इस बार मैया के विस्मय का पार नहीं रहा। पर उपस्थित गोप सुंदरियां खिलखिलाकर हंस पड़ी। कुछ नवरुनियां हंसकर बोली, ब्रजेश्वरी, हम सामने तो जब हम उल्लाना देने आई थी तभी तुमसे कहा था कि यह कोई उत्कृष्ट मोहिनी विद्या जानता है। इसी विद्या के सहारे जब ये नवनीत आदि अपहरण करने जाता है तब कफल्क को भी मात कर देता है, क्योंकि उस विद्या के बल से इसे ना तो कोई पकड़ सकता है ना बांध सकता है, यह मनमानी करता है। दधि, दुग्ध आदि वस्तुओं का अपहरण करना, उसे स्वयं भोजन करना एवं वानर आदि को यथेच्छ वितरण करना, एकमात्र यही इनका काम है। इसी में इसने पर्याप्त सिद्धि पाई है। केवल इसी में इसे सच्चा रस भी मिलता है। ये चोर अग्रणी आज यहां भी उसी विद्या के प्रभाव से विजयी हो रहा है, तुम्हारे बंधन में नहीं आ रहा है। इन नवतरनियों की बात सुनकर के यशोदा रानी ये सोचने लगती है कि हो ना हो इन्हीं सब ने किसी स्तंभन विद्या का प्रयोग करके मेरे पुत्र के बंधन में बाधा डाली है। मेरा नीलमणि इन सबको प्राणों से भी अधिक प्रिय है, उनका बंधन ये सहन नहीं कर सकती। तब जब मैंने इनकी बातों की अपेक्षा कर दी तब इन्होंने स्तंभन विद्या का आश्रय लिया है और यही कारण है कि मैं नीलमणि को बांध नहीं पा रही हूं। ये विचार आते ही मैया खीजी सी होकर कहती है, नहीं नहीं, मुझे बतलाने की आवश्यकता नहीं, मैं जानती हूं कि मेरे नीलमणि का बंधन क्यों नहीं हो पा रहा है।
यह उसकी मोहिनी विद्या का परिणाम नहीं है, ये तो तुम लोगों की किसी निंदनीय विद्या की लीला है। ब्रजेश्वरी का ये सरस आक्षेप सुनकर क्या तरनी क्या व्यस्का सभी अट्टहास कर उठती हैं, पर जननी कहीं और कुपित ना हो जाए इस आशंका से हंसते हुए वे कहने लगती हैं, ब्रजरानी सुनो, हम सच कहते हैं, तुम्हारे चरणों की शपथ करके कह रही हैं, आश्चर्य में भर देने वाली ये विद्या जिसके कारण ये घटना घटित हो रही है, हम लोगों की नहीं है, हमसे इसका कोई संबंध नहीं है। इतने में गोपियां जो यशोदा रानी की मणिपेटिका से पट डोरी निकालने गई थी, बहुत सी डोरियां लिए आ पहुंचती। डोरी देखते ही मैया का उत्साह नवीन हो जाता है। अवश्य उनका मन तो आश्चर्य से भरा है। गोपियों को शपथ करते देख करके वे सोचने लगी हैं कि संभवतः गर्गाचार्य के वचनों के अनुसार कोई भक्ति शक्ति मेरे नीलमणि में समय समय पर आविष्ट होती है। मेरे नीलमणि को उस संबंध में कुछ भी अनुभव नहीं होता और शक्ति काम करती रहती है, किंतु कुछ भी हो नीलमणि को तो उन्हें बांधना ही है, साथ ही इस आश्चर्य का भी अंत पाना है। इसलिए मैया पट डोरियों को क्रमशः उसी पूर्व के रज्जु में जोड़ती हैं। एक के जुड़ जाने पर पुत्र के उदर में लपेट करके परीक्षा करती हैं, पर परिणाम एक ही होता है, डोरी दो उंगल न्यून पड़ जाती है। जिस क्षण से दो उंगल अंतर पड़ने का ब्रजेश्वरी को भान हुआ, तब से उन्होंने जितनी डोरियां जोड़ी हैं वे सब की सब ठीक दो उंगल न्यून पड़ी हैं। मानो प्रत्येक डोरी किसी निश्चित अभिसंधि से प्रत्येक बार दो उंगल का व्यवधान रखकर पीछे हट जाती। श्री कृष्णचंद्र के बंधन से विरत हो जाती है। नंद भवन की समस्त पट डोरियों को एकत्र करके मैया एक दूसरे से सन्नद्ध करती है, पर किसी से उनका उद्देश्य सफल नहीं होता। जननी प्रत्येक बार असफल हो रही है। उसकी इस असफलता को देख करके गोप सुंदरियां तो हंस ही रही हैं, अब मैया का भी रोष जाता रहता है। वह स्वयं भी असफल प्रयास पर हंसने लगती हैं, किंतु इस आश्चर्य में घटना को देख देख कर क्षण क्षण में उनका विस्मय बढ़ता जा रहा है। विस्मय विस्फारित नेत्रों से जननी ब्रजपुरंध्रियों की ओर देखती लग, देखने लगती है। अब तक उनकी दृष्टि एकमात्र अपने नीलमणि की ओर, उनके उदर बंधन की ओर केंद्रित थी, पर अब वे गोप रमाओं की ओर देख करके मानो उनसे इस घटना के अंतर्निहित कारण का संकेत पाना चाहती हो।
इस प्रकार शांत खड़ी हो जाती है। गोप रमाओं को स्वयं भी अतिशय आश्चर्य हो रहा है। वे कहती हैं, यशोदा रानी, जगत में एकमात्र धन्य तुम ही हो। नीलमणि की जननी जो ठहरी, नीलमणि की जन्मदात्री होकर अब तक तुमने एक से एक बढ़कर ना जाने कितने आश्चर्य में लीलाएँ देखी हैं। आज भी देखो, सचमुच कितने आश्चर्य की बात है। नीलमणि का कटिदेश अत्यंत परिमित परिमाण नाप वाले स्वर्ण मेखला सूत्र से तो आवृत है। जिस छोटे से सूत्र में तुमने स्वर्ण मेखला को प्रथित ग्रथित किया था, वह सूत्र तो कटी को चारों ओर से घेरे हुए है, किंतु उसी कटी को आज जब तुम आज पट डोरियों से वेष्टित करने चलती हो, तब उसका परिमाण ही नहीं मिलता। वह कटी कितनी बड़ी है ये पता ही नहीं चलता। देखो ना, तुम्हारे भवन की समस्त डोरियाँ जोड़ दी गई, किंतु कटी का परिमाण नहीं मिला। राशि राशि डोरी जोड़कर तुमने देख लिया, किंतु सभी डोरियाँ दो उंगल छोटी ही पड़ती गई। अतः निश्चित समझो, किसी रहस्य के कारण ही ऐसा हो रहा है। संभव है नीलमणि के भाग्य में बंधन योग ही ना हो, इसलिए ऐसा हो रहा है। अतः अब तुम नीलमणि के बांधने का प्रयत्न तो छोड़ ही दो। अब तो श्री कृष्ण जननी और भी आश्चर्य करने लगी। अभी तक उनका ध्यान इस ओर गया ही नहीं था कि सुबृहत परिमाण में योजित पट डोरियाँ तो लपेटते समय दो उंगल न्यून पड़ रही हैं, पर ठीक उसी समय कटी तट मेखला से आवृत है। ये दो सर्वथा विरोधी बातें एक ही समय में एक ही स्थल पर संगठित हो रही हैं। ये बात ध्यान में आने पर जननी का चित्त एक बार तो भ्रमित होने लगता है, पर तुरंत ही किसी अज्ञात शक्ति से अनुप्रमाणित सी होकर के वह निश्चय कर लेती है कि इस अत्यंत आश्चर्यजनक घटना की अवधि कहाँ है, कितनी डोरियाँ इसमें लगती हैं, ये बात तो देखने ही योग्य है। वे अवश्य इसका निर्णय करके ही छोड़ेगी। इस निश्चय को कार्यान्वित करने के उद्देश्य से वे गोपियों से बोली, री बहनों देखो, अब मेरे घर तो ऐसी सुकोमल पट डोरियाँ हैं नहीं। अब तुम सबके घर ऐसी जितनी पट डोरियाँ हों उनको लाके दो। इससे पूर्व गोपिकाएँ श्री कृष्ण चंद्र को छुड़ा लेने के लिए व्याकुल थी, क्योंकि वे अत्यंत भयभीत होकर त्राण पाने के लिए विकल प्रतीत हो रहे थे, किंतु अब वे अपेक्षाकृत शांत हो गए थे। गोप सुंदरियों को भी निश्चय हो गया था कि मैया के लिए श्री कृष्ण चंद्र को बाँध लेना संभव नहीं है। साथ ही वे भी इस आश्चर्य में रहस्य का अंत नहीं पा करके विस्मय के झूले में झूल रही थी। वे भी उत्कंठित थी कि देखें इस आश्चर्य में घटना का पर्यवसान किसमें कहाँ होता है।
अतः मैया का आदेश पाते ही वे सब दौड़ गई। जिसके घर में जितनी पट डोरियाँ थी, उन सबको उठा लाई। देखते ही देखते उन सबने ब्रज रानी के समक्ष डोरियों का ढेर एकत्र कर दिया। कदाचित कोई सोचे, श्री कृष्णचंद्र ने गोप सुंदरियों के घर अनेकों उत्पात किए हैं, उनके अगणित मटके फोड़े हैं, इसलिए उन्हें डरा करके अपना रस भरा वैर चुकाने के लिए वे डोरियाँ ले आई हूँ। तो ये बात नहीं है, इस बार जननी के बंधन आग्रह से क्रुद्ध होकर के ले आई हूँ, ये भी नहीं है। जननी के आदेश का तिरस्कार करने से वे कुपित होंगी, इस भय से उन्होंने डोरियाँ दी हों, सो भी नहीं है। वे तो अतिशय आनंद कौतूहल से प्रेरित होकर के श्री कृष्णचंद्र के इस अलौकिक अद्भुत चरित्र को देखने की अभिलाषा से दो उंगल की न्यूनता पूरी होती है या नहीं, इसका निर्णय करने के उद्देश्य से अपने अपने घर की समस्त डोरियाँ बटोर ले आई हैं। ब्रजेश्वरी उनमें से कुछ को लेकर के संग्रथित करती है, फिर उस विस्तृत रज्जु को श्री कृष्णचंद्र के उदर पर विराजित पट जोड़ी से, पट डोरी से जोड़ती है। जोड़कर देखती है तो भी तो वह भी पूर्व की भांति दो उंगल न्यून है। पुनः कतिपय डोरियाँ उठाती है, परस्पर योजित करके उदर की डोरी से बाँध देती है, पर लपेटने के समय उसे भी उतना ही न्यून पाती है। इस प्रकार पुरुष सुंदरियों के द्वारा लाई गई डोरियाँ भी समाप्त हो जाती हैं, पर दो उंगल का अंतर नहीं मिटता। मानो वो न्यूनता पर ब्रह्म का स्पर्श पाकर के स्वयं पर ब्रह्म बन गई हैं। ब्रह्म के समान ह्रास वृद्धि से रहित हो गई हैं, न घटती हैं न बढ़ती हैं, निरंतर एक समान दो उंगल की बनी हुई हैं। ज्यों ही पर डोरियों का वह ढेर समाप्त हुआ, वैसे ही आभीर सुंदरियों के मुख पर से हास भी अंतर्हित हो जाता है। हास के स्थान पर भय मिश्रित प्रगाढ़ विस्मय की लहरें नाचने लगती हैं। ब्रजेश्वरी का कौतुक, कोप, कोप का स्वांग, उससे अद्भुत नीलमणि के बंधन का प्रयास उसके लिए विचित्र भीति मूलक आश्चर्य का विषय बन जाता है। ओह, कनक मेखला ज्यों की त्यों बंधी है, ना तो वह टूटी, ना उसमें कभी किंचन मात्र भी स्पंदन ही हुआ। होता कैसे? श्री कृष्णचंद्र के उदर में यदि थोड़ी भी वृद्धि हुई होती तब तो मेखला टूटती या कंपित होती। उदर तो ज्यों का त्यों है, किंतु उसी मेखला से समन्वित उदर के निम्न तल में मेखला की समांतर रेखा के रूप में लपेटते समय वह सुबृहित लंबी डोरी दो उंगल छोटी पड़ जाती है।
डोरी के दोनों छोर मिल नहीं पाते। डोरी का वह विस्तार बीच में न जाने कहाँ विलुप्त हो जाता है। गणना करते समय उस सुकिंचन डोरी में लगी अगणित सुंदर गांठें भी उदर के अग्रभाग की ओर देख पड़ती। किंतु जब कभी भी यशोदा रानी पृष्ठ देश की ओर मुख करके गांठ देने के लिए दोनों छोरों को मिलाने चलती है, तब वही दो उंगल का व्यवधान मिलता है। उदर के आगे गांठों से भरा पट डोरी स्तूप पड़ा है, पर प्रत्येक बार ही डोरी के दोनों छोर मिलाने में ब्रजेश्वरी सर्वथा असफल हो जाती है। यह वास्तव में है कैसी, किसकी लीला? सबने अपने अपने घर की समस्त डोरियां ला दी, घर में एक भी डोरी नहीं बची, फिर भी वह अल्प परिधि का कटी देश वेष्टित नहीं हो सका। ये अघट घटन कैसे संभव हो रहा है? गोप सुंदरियों के नेत्र निष्पंद हो गए, उन्हें ग्रह पुत्र परिजन की विस्मृति हो गई, मन बुद्धि में अवशिष्ट अन्य विषयों के समस्त संस्कार भी विलुप्त हो गए, उनकी विचित्र ही दशा हो गई। पुत्र को बांधने के प्रयत्न में ब्रजेश्वरी भी अब सर्वथा श्रांत हो गई है। समस्त अंगों से प्रस्वेद की धारा बह रही है। वेणी तो कभी स्खलित हो चुकी थी। मालती माला से मैया ने केशों को अवरुद्ध कर रखा था, पर अब वह माला भी टूट गई हैं। ग्रथित मालती कुसुम यत्र तत्र बिखर गए हैं। बस जननी का यही परिश्रम अपेक्षित था। ये परिश्रम श्री कृष्ण चंद्र के नेत्रों में भर गया। भरते ही कृपा शक्ति प्रकट हो गई तथा श्रांत हताश निराश जननी, मैं नीलमणि को नहीं बांध सकूंगी, फिर भी अंतिम बार के लिए प्रयत्न कर लूं, ये सोच करके ज्यों ही गांठ लगाने चली कि श्री कृष्ण चंद्र ने बंधन स्वीकार कर लिया। जननी ने बांधने के उद्देश्य से जब पट डोरी अपनी कबरी से सर्वप्रथम निकाली थी, उसी से श्री कृष्ण चंद्र बंध गए। ब्रजेश्वरी का उद्देश्य पूर्ण हो गया। उनके लिए उनके पुत्र की अचिंत्य लीला महाशक्ति ने अपने नित्य मुक्त स्वामी को बंधन में डाल दिया। साथ ही इस परम मनोहर लीला के अंतराल में स्वयं श्री कृष्ण जननी को ही निमित्त बना करके प्रपंच में अवस्थित जीवों के लिए भी वे एक परम गूढ़ रहस्य का दिव्य संकेत छोड़ती गई। पट डोरी से व्यक्त होने वाली दो उंगल की न्यूनता एवं न्यूनता पूर्ति की ओर से लीला शक्ति ये मुख्य संदेश देती गई, जगत के जीवों सुनो, देखो, यदि तुम पर ब्रह्म पुरुषोत्तम स्वयं भगवान श्री कृष्ण चंद्र को बांधना चाहते हो तो उनके बंधन का रहस्य जान लो।
भक्त का भजन परिश्रम एवं सर्वेश्वर की स्वनिष्ठ कृपा, इन दोनों के व्यक्त होने पर ही सर्वेश्वर बंधन स्वीकार करते हैं। इनके अतिरिक्त उन्हें बांधने का अन्य कोई साधन नहीं। जननी के जीवन में प्रत्यक्ष देख लो, जब तक उपयुक्त भजन परिश्रम एवं श्री कृष्ण कृपा ये दोनों अभिव्यक्त नहीं हुए थे, तब तक इन दोनों की सूचना का संकेत बनकर डोरी भी दो उंगल न्यून होगी थी। आप देखो, दोनों का आविर्भाव हुआ कि बस तुरंत जननी के द्वारा उद्यम मात्र होते ही श्री कृष्णचंद्र ने बंधन अंगीकार कर लिया। श्री कृष्णचंद्र स्वेच्छा से ही बंधन में आए हैं। जब तक उनकी इच्छा नहीं थी तब तक जननी उन्हें नहीं बाँध सकी। जिस समय वे जननी से हाथ छुड़ा करके भागना चाहते थे, उस समय उनकी ऐश्वर्य शक्ति को ये प्रतीत हुआ, मेरे स्वामी जननी का बंधन स्वीकार करना नहीं चाहते। फिर क्या था, अविलंब वे काम करने लग गई। तत्क्षण श्री कृष्ण चंद्र के उदर में विभुता का विकास हो गया। अवश्य विभुता को ये भय अवश्य था कि कहीं मेरे दर्शन से ब्रजेश्वरी के वात्सल्य मृसिन हृदय में आघात न लग जाए, इसलिए जननी एवं अन्य पुरुष सुंदरियों से अलक्षित रहकर ही वे अपना प्रभाव दिखाने लगी। बाह्य दृष्टि में मेखला परिशोभित उदर ज्यों का त्यों बना रहा, उसमें तनिक ही परिवर्तन नहीं हुआ, पर उदर की परिधि अनंत अपरिसीम बन गई। अब विभु उदर को वेष्टित करने की सामर्थ्य किसमें है? असंख्य विश्व ब्रह्मांड भी पंक्तिबद्ध होकर उस उदर को नहीं घेर सकते। किंतु जननी जब बंधन प्रयास से श्रांत हो गई, तब कृपा शक्ति का उन्मेष हो गया। कृपा शक्ति के आने पर श्री कृष्णचंद्र की अन्य समस्त शक्तियाँ या तो छिप जाती हैं या आवश्यकता होने पर उन्हीं का अनुगमन करने लगती हैं। कृपा ने श्री कृष्णचंद्र में बंधने की इच्छा जगा दी तथा विभूता को प्रभाव समेट लेने का संकेत कर दिया। विभूता छिप गई एवं श्री कृष्णचंद्र बंधन में आ गए। श्री कृष्ण चंद्र के अनंत ऐश्वर्य एवं कृपा के इस चमत्कार को ना तो ब्रज रानी ने जाना, ना गोप सुंदरियों ने। ब्रजेश्वरी ने तो यही समझा, मुझे चित्त भ्रम हो गया था।
व्यर्थ में ही मैंने इतनी डोरियाँ एकत्र की, भला नीलमणि को बांधने के लिए इतनी डोरियों की क्या आवश्यकता थी? मैं अपने अंगों को हिला रहा था, इसलिए मैं डोरी के छोरों को मिलाकर गांठ नहीं दे पाती थी। अंत में मैं शांत हो गया कि मैंने गांठ लगा दी। अस्तु उदर बंधन तो हो ही चुका था। जननी ने उसमें दो तीन पट डोरियाँ और जोड़ दी। जोड़कर डोरी के दूसरे छोर को पास पड़े हुए एक उखल से बाँध दिया तथा ऐसी गांठें लगा दी कि श्री कृष्णचंद्र उन्हें कदापि खोल नहीं सके। इतना करके वह कहीं जननी ने संतोष का सांस लिया। अब तक श्री कृष्णचंद्र के बहुत से शिशु सखा वहाँ आ पहुँचे थे। अपने सखा की ये दशा देख करके उन सब का मुख मलान हो रहा था। जननी ने उनकी ओर देखा एवं उन्हें पुचकार कर बोली, पुत्रो, इसे तुम सब देखते रहना, भला और देखो। यदि ये बंधन खोलकर भागने लगे तो मुझे पुकार लेना। बालकों को उपयुक्त आदेश देकर जननी श्री कृष्णचंद्र की ओर देखने लगती है। अन्य गोप सुंदरियाँ प्रस्तर प्रतिमा की भांति खड़ी हैं। उन्हें इतना तो भान है कि मैया ने अंत में श्री कृष्णचंद्र को बाँध ही लिया, पर इससे पूर्व जो उन्होंने आश्चर्य देखा है उसका प्रभाव अभी तक उन पर है। वे प्रकृतिस्थ नहीं हो पाई हैं, केवल एक गोपी में मानो किसी अज्ञात शक्ति ने उसमें चेतना भर दी हो। इस प्रकार जननी की सारी चेष्टाओं को देखने की क्षमता आ गई है। उसने श्री कृष्णचंद्र की ओर देखा। बंधन से पूर्व तो वे प्राय शांत से हो गए थे, पर ज्यों ही मैया ने उखल में गांठ लगाई कि उनके नेत्रों से पुनः झरझर करता हुआ अश्रु प्रवाह बह चलता है। ये देखते ही गोपी तो व्याकुल हो गई। इतने मैया आँगन की ओर मुड़ जाती है। अब गोपी से नहीं रहा गया। आगे बढ़कर वह ब्रजेश्वरी का हाथ पकड़ लेती है तथा नंद नंदन को शीघ्र से शीघ्र छुड़ा लेने के उद्देश्य से उनके मुख चंद्र की ओर देखने के लिए उनसे प्रार्थना करती है। मुख छवि देखी हो नंद घरनी, शरद निशि को अंशु अगणित इंदु आबाहरनी। ललित श्री गोपाल लोचन लोल आँसू ढरनी, मनहु बारिज बिथ की विभ्रम परे पर बस परनी। कनक मणि में जड़ित कुंडल ज्योति जगमग करनी, मित्र मोचन मनहु आए तरल गति द्वे तरनी। कुटिल कुंतल मधुब मिली मनु कियो चाहत लरनी, बदन कांति बिलोकी शोभा सके सोर ना बरनी। बाल कृष्ण भगवान की जय, यशोदा मैया के लाल की जय, नंद के गोपाल की जय।